भावनगर में एक और बड़ा हादसा हुआ है। यहां एक इमारत की बालकनी गिरने से तीन लोगों की जान चली गई है, जबकि पंद्रह से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। जिस इमारत में बुधवार सुबह यह हादसा हुआ, उसके नीचे एक बैंक और कई दुकानें चलती हैं। इस घटना का लाइव सी सी टी वी footage भी सामने आ चुका है।
बुधवार की सुबह भावनगर के लिए अनहोनी लेकर आई। यहाँ एक दो मंजिला इमारत की बालकनी लोगों पर काल बनकर गिरी। मलबे की चपेट में आकर कई लोग जिंदा दब गए। चारों तरफ चीख पुकार मच गई। ताबड़तोड़ रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ। पुलिस और फायर ब्रिगेड का ऑपरेशन शुरू हुआ। भावनगर में हादसे की तस्वीरों को देखने से पता चलता है कि हादसा बिल्कुल अचानक हुआ। इसका किसी को भी अंदाजा नहीं था। तख्तेश्वर मंदिर के पास माधव हिल कॉम्प्लेक्स की दो मंजिला इमारत जर्जर हो चुकी थी, लेकिन जहां हादसा हुआ वहां लोग हर दिन की तरह काम में लगे थे। नीचे एक बैंक समेत दस दुकानें चला करती थी। बहुत से लोग ऊपर की मंजिलों पर भी फंसे थे। उन सभी को सीढ़ी लगाकर फायर ब्रिगेड की टीम ने रेस्क्यू किया। इस घटना का सी सी टी वी फुटेज भी सामने आया है। आप देख सकते हैं कई लोग उसी बालकनी के नीचे काम में लगे हैं। कुछ लोग आ जा रहे हैं जो अचानक सूखे पत्ते की तरह नीचे गिर गया। मलबे में बैंक समेत सभी दस दुकानें जमींदोज हो गई। कहा जा रहा है कि मलबे में करीब बीस लोग दब गए थे। दरअसल मानसून के सीजन में gujarat में इमारतों के गिरने की घटनाएं लगातार हो रही है। अभी हाल ही में चौबीस जुलाई को जूनागढ़ में भीषण हादसा हुआ था, जिसमें दो मंजिला मकान की जर्जर नींव अचानक बैठ गई और पूरी इमारत धराशायी हो गई। मलबे में दबकर चार लोगों की मौत हो गई थी। इससे पहले अहमदाबाद में दस जुलाई को हादसा हुआ था। यहाँ तीन मंजिला इमारत गिरने से एक शख्स की मौत हो गई थी। हालांकि लगातार हो रहे हादसों के बाद सरकार ने जर्जर इमारतों की पहचान और उसे गिराने की कार्रवाई का आदेश तो दिया था, लेकिन शायद सरकारी फरमान कहीं कागजों में दब गया, वरना भावनगर जैसे हादसे नहीं होते। aaj tak ब्यूरो।
उधर gujarat के अरावली में हिंदू संगठन भी मोर्चा खोलकर बैठे हुए हैं। हरियाणा के मेवात में एक धार्मिक यात्रा पर हमले और सांप्रदायिक हिंसा के खिलाफ विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया है। अरावली जिले के मोडासा के चार रास्तों में इस विरोध प्रदर्शन का आयोजन किया गया था। प्रदर्शनकारियों ने हरियाणा सरकार से आरोपियों पर सख्त कार्रवाई की मांग की है।
મેવાતમાં કે જે હિન્દુ યાત્રા ઉપર જે પથ્થરમારો થયો, જે આગ ચંપીના બનાવ થયા અને તોડફોડની ઘટના થઈ, એ આતંકીઓ સામે કડકમાં કડકની સજા થાય. અને હું વિશ્વ હિન્દુ પરિષદ દ્વારા દરેક હિન્દુ સમાજને હું આ એક જૂથ થઈને હું આ લડતને વિશ્વ હિન્દુ પરિષદ દ્વારા આહવાન કરું છું કે આ લડત એકલા વિશ્વ હિન્દુ પરિષદ નથી, પણ સમગ્ર હિન્દુ સમાજની છે.
सूरत की सड़कों पर कानून की धज्जियां उड़ाने वाले रईसजादों पर पुलिस ने अपना शिकंजा कसा है। दरअसल मंगलवार को सूरत की आउटर रिंग रोड पर बर्थडे सेलिब्रेशन का एक वीडियो तेजी के साथ वायरल हुआ। वीडियो में चिराग मंडानी नाम का एक शख्स अपने दोस्तों के साथ सड़क के बीचों बीच बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा था, लेकिन रईसी की उनकी सनक ने उन्हें सलाखों के पीछे पहुंचा दिया है। सूरत की कामरेज थाना पुलिस ने आठ लोगों को इस मामले में गिरफ्तार कर लिया है।
એક ચિરાગ માંડાણી અને તેના મિત્રોએ ચિરાગ માંડાણીના જન્મદિવસની ઉજવણી સ્વરૂપે જાહેરમાં ગાડી ઉપર કેક ગોઠવી અને રસ્તા વચ્ચે રસ્તાને અડચણ થાય એવી રીતે, લોકોની જિંદગી જોખમમાં મુકાય એ રીતે ફટાકડા ફોડી જન્મદિવસની ઉજવણી કરેલ, જે બાબતે વિડીયો ગઈકાલે સોશિયલ મીડિયામાં વાયરલ થતાં મહેરબાન પોલીસ અધિક્ષક સાહેબ શ્રી અને મદદનીશ પોલીસ અધિક્ષક શ્રી કામરેજ વિભાગના સીધા માર્ગદર્શન હેઠળ ગુનો દાખલ કરવામાં આવેલો છે. આઈપીસી કલમ બસો ત્યાસી, બસો છ્યાસી, ત્રણસો છત્રીસ, એકસો અઠ્યાસી, એકસો ચૌદ મુજબનો ગુનો ચિરાગ માંડાણી અને તેના મિત્રો વિરુદ્ધ દાખલ કરવામાં આવેલ છે અને તાત્કાલિક આઠ આરોપીઓની અટકાયત કરવામાં આવી છે, જેમાં બે આરોપી અટક કરવાના બાકી છે અને ગાડી કબજે કરવાની બાકી છે.
एक तरफ gujarat के विकास वाले मॉडल को पूरे देश में लागू करने की बात हो रही है, दूसरी तरफ gujarat से ही यहाँ की विकास मॉडल की शर्मसार कर देने वाली तस्वीरें आ जाती हैं। gujarat के कई जिलों में मूलभूत सुविधाएं और बुनियादी जरूरतें भी पूरी नहीं हो पा रही, तो ऐसे में gujarat मॉडल की चर्चा किस हकीकत और कितना बड़ा फसाना है, आप खुद इस रिपोर्ट को देखने के बाद फैसला कर लीजिए।
जिस gujarat मॉडल की दुहाई देते सरकार नहीं थकती, उसी gujarat मॉडल को मुंह चढ़ाती ये दो तस्वीरें जो बनासकांठा और अंबाजी से सामने आई है। बनासकांठा जिले की दांता तहसील में कई गांव ऐसे हैं जहां के लोग पचहत्तर सालों से नदी पर पुल बनने का इंतजार कर रहे हैं। पीढ़ियां बदलती जा रही है, लेकिन इन लोगों की ये मांग आज़ादी के अमृतकाल में भी अधूरी ही है। सरकारें कहती आई हैं कि बच्चों का भविष्य उज्जवल है, लेकिन यहाँ तो बच्चे स्कूल जाने के लिए जान जोखिम में डालकर नदी पार करने को मजबूर हैं। कई बच्चे ऐसे हैं जो डर के मारे स्कूल नहीं जा रहे हैं, क्योंकि बरसाती मौसम में अगर नदी ने रौद्र रूप लिया तो कोई बड़ी अनहोनी भी हो सकती है। अब जरा अंबाजी से आई इन तस्वीरों को जरा गौर से देखिए। एक शियाबाड़ा गांव है जहां बरसाती मौसम में एक लड़की की तबीयत बिगड़ी तो चार लोग उसे चादर में लपेटकर पैदल ही अस्पताल ले जाते हुए दिखाई दिए, क्योंकि सियाबाड़ा गांव आजादी के बाद से ही पक्की सड़क की मार जो रहा है। बारिश काल में हाल बेहाल हो जाता है, कच्ची सड़क पर पानी जमा होने से कीचड़ जैसे हालात बन जाते हैं। ऐसे में एम्बुलेंस का गांव तक पहुंचना नामुमकिन हो जाता है।
gujarat की गिनती देश के अव्वल राज्यों में होती है। ऐसे में उम्मीद करना तो हर किसी का हक है कि काम करने पर उन्हें यहाँ पैसे दिए जाएं, दिहाड़ी करने पर मजदूरी मिले और नौकरी करने पर तनख्वाह। लेकिन नहीं, महिसागर जिले में ये नियम लागू नहीं होता। तभी तो खानपुर तालुका के बाकोर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में काम करने वाले इन कर्मचारियों को पिछले चार महीनों से वेतन नहीं मिला है।
અમે અમારો હક માંગીએ છીએ સાહેબ, કોઈના જોડે ભીખ નથી માંગતા. જો પગાર નહીં થાય તો હું આત્મવિલોપન કરીશ. હું સામૂહિક આરોગ્ય કેન્દ્રમાં સ્વીપર તરીકે ફરજ બજાવું છું.
મહીસાગર જિલ્લાના તમામ સામૂહિક આરોગ્ય કેન્દ્રમાં જે આઉટસોર્સના કર્મચારીઓ ફરજ બજાવે છે એમનો છેલ્લા ત્રણ માસથી પગાર થયો નથી, જેના પગાર બિલ જમા કરાવી દીધેલા છે અને અત્રે બે દિવસ પહેલાં ચોથો માસ પણ પૂર્ણ થયેલ છે, તેનો પણ પગાર થયેલ નથી.
કુબેરભાઈ ડિંડોર સાહેબશ્રીને બી રજૂઆત કરવી પડે છે, સીડીએચઓને રજૂ રજૂઆત કરવી પડે અને કરી છે, અને ડીટીસીમાં બી રજૂઆત કરી, કલેક્ટર સાહેબને બી કરી, અમારા જે અધિક્ષક સાહેબ શ્રી ખરા ને એમને બી કરી, તેમ છતાં કોઈ ધ્યાન પર લેતા નથી. અને અમે કોરોના વોરિયર્સ તરીકે આજે બે ત્રણ ચાર વર્ષથી જે અમે સેવાઓ આપી એ સેવાનો કોઈ અમને કોઈ જસ મળતો નથી સાહેબ.
ये सभी चार लोग चौथी श्रेणी के कर्मचारी हैं, जिनके बिना स्वास्थ्य केंद्र चलाना काफी मुश्किल हो सकता है, लेकिन इनकी मेहनत और शिद्दत की कोई कद्र नहीं की गई, इसलिए आज से इन्होंने अपनी सैलरी के लिए प्रदर्शन का रास्ता चुना है।
હું કર્મચારીને આશ્વાસન આપું છું કે એમનો પગાર થઈ જાય વહેલો એવો હું ફૂલ સપોર્ટ કરીશ અને પગાર થાય એવો હું મારાથી થતો એટલો ફૂલ ટ્રાય કરીશ.
मूलभूत सुविधाएं और बुनियादी जरूरतें भी gujarat के कई जिलों में पूरी नहीं हो पा रही है, तो ऐसे में gujarat मॉडल की चर्चा कितनी हकीकत है और कितना फसाना, आप खुद फैसला कीजिए। अंबाजी से शक्ति सिंह राजपूत, महिसागर से बीरेन्द्र जोशी के साथ aaj tak ब्यूरो।
अरावली में ऊर्जा विभाग भर्ती घोटाले को लेकर कांग्रेस प्रदर्शन कर रही है लगातार, और कांग्रेस ने जिला कलेक्टर को याचिका सौंपकर आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की भी मांग की है। अरावली से कांग्रेस जिलाध्यक्ष कमलेंद्र सिंह पवार ने मीडिया से बातचीत में कहा कि भर्ती घोटाले और पेपर घोटालों से शिक्षित युवाओं का विश्वास अब खत्म हो गया है।
કે આ જે યુવાનો છે એ અત્યારે સ્પર્ધાત્મક પરીક્ષા આપવા માટે અત્યારે એમનો વિશ્વાસ ઉઠી ગયો છે. એમને એવું લાગી રહ્યું છે કે જો અમે સ્પર્ધાત્મક પરીક્ષાઓ ખૂબ મહેનત કરીને આપીશું, પણ જે લોકો સેટિંગ બાગ છે, જે લોકો પૈસાથી કરપ્શન કરી અને નોકરી મેળવી લે છે, તો અમને નોકરીઓ મળવાની નથી. આ દેશનું ભવિષ્ય કઈ દિશામાં જશે એ જવાબદારી આજે આ ડબલ એન્જિનની સરકારની છે. આવી જ રીતે જો પેપરકાંડ થતા રહેશે, ઉર્જાકાંડ થતા રહેશે, તો દેશનું ભવિષ્ય કઈ દિશામાં જઈને અટકશે એ આપણે વિચારવાનું છે. આ જે કંઈ ઘટના બની છે એને અમે કોંગ્રેસ પાર્ટીના આગેવાનો દ્વારા વખોડી કાઢીએ છીએ અને ખૂબ ઝડપથી આવા દુષ્કર્મીઓને તાત્કાલિક ધોરણે એમને સજા મળે એવી અમારી માગણી સાથે અમે કલેક્ટર સાહેબને જે રજૂઆત કરી છે.
gujarat समेत देश में लाखों श्रद्धालु बाबा बर्फानी के दर्शनों के लिए अमरनाथ गए हुए हैं, लेकिन इसी बीच वहां के हेलीकॉप्टर में खराबी की खबर ने सबको परेशानी में डाल दिया। लेकिन इंडियन एयरफोर्स की टीम ने ग्यारह हज़ार पाँच सौ फीट की ऊंचाई से सकरी घाटियों के बीच से प्राइवेट कंपनी के हेलीकॉप्टर को सुरक्षित बाहर निकालकर ये दिक्कत दूर कर दी है।
ये वो तस्वीरें हैं जो आपने शायद पहले कभी नहीं देखी होंगी। एक हेलीकॉप्टर से दूसरे हेलीकॉप्टर को एयरलिफ्ट किया जा रहा है। इस ऑपरेशन को अंजाम देने वाला हेलीकॉप्टर है इंडियन एयरफोर्स का M I seventeen V five helicopter. भारतीय वायुसेना जरूरत पड़ने पर तमाम ऑपरेशंस को सफलतापूर्वक अंजाम देने को लेकर जानी जाती है। जब देश में कहीं आपदा आती है और लोग मुश्किल में फंसे होते हैं तो अक्सर आपने वायुसेना के विमानों और हेलीकॉप्टर को रेस्क्यू ऑपरेशन करते देखा होगा। इंडियन एयरफोर्स और आर्मी जरूरत के हिसाब से भारी हथियार और उपकरणों को भी एयरलिफ्ट करती है। लेकिन ये शायद पहला मौका था जब एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर को एक खराब हेलीकॉप्टर को उठाकर ले जाते देखा गया। दरअसल पंचतरणी हेलीपैड पर अमरनाथ यात्रा में इस्तेमाल होने वाले एक प्राइवेट कंपनी के हेलीकॉप्टर में खराबी आ गई, जिसके बाद इंडियन एयरफोर्स का ये M I seventeen V S helicopter संकरी गलियों के बीच बड़ी ही कुशलता से सस्पेंशन केबल की मदद से खराब हेलीकॉप्टर को निकाल ले आया। ग्यारह हजार पाँच सौ फीट की ऊंचाई वाली इस जगह पर मौजूद हेलीपैड से खराब हुए हेलीकॉप्टर को निकालना जाहिर है कि बेहद चुनौतीपूर्ण रहा, लेकिन एयरफोर्स के इस हेलीकॉप्टर ने उस चुनौती को भी सफलतापूर्वक पार कर लिया। अमरनाथ यात्रा जारी है, अलग अलग जगहों से यात्रियों का जत्था लगातार गुफा के लिए रवाना हो रहा है। लेकिन इंडियन एयरफोर्स के सफल मिशन के बाद अब पंचतरणी हेलीपैड अमरनाथ यात्रा के लिए पहले की तरह इस्तेमाल होने के लिए उपलब्ध हो गया है।